Hello everyone, welcome back to my channel. So, कैसे हैं आप सभी? आप सभी अच्छी होंगे, आप मैं भी बहुत अच्छी है. So, guys, अभी morning का time है, तो अभी आप सब को भी good morning और अभी हमारा सब काम हो चुका है, बस बच्छे भी जा चुके स्कूल, क्योंकि सुबह सुबह इतना फावादोड़ी होती है ना कि एक्दम से सुबह उठो, काम करो पहले, फिर उनके टीफिन में ना हो तयार करो स्कूल बेज आप सब की तब जो जाने है और रहे नहार हो के बादर में बड़ा हो गाना, तो देखें क्या पिर मिलते हैं अब धोड़ दिरवाल, तब तक कि एक रीजे देए हैं काना अभी ले लेए दे दूध और अपर में पिर उनेंगें तब तक कि लिए बाए अमका टाइम हुआ है और रोग आएंगे यहाँ पतासी खाने है ठाली हैंगे बस अब पैक करवा रहे हैं पैक हो जाए पिस्तवाद में चलती है अब रहे ताई पैक है पैक हंभी जाई कुछी आए अच्छी अब हुआ है और रहे हैं श्याद किया चिकर देमाद है अच्छी टेमार है हैं तो फंशे आपसष चाहत आफ्याम तेया है में वर्म को बूग गठे हाएं ऑग की कि दना दीनё जार हो घर खाता है में दारे की हमाने क्यारो hamburger जाघन हमी भी मैं वोगो होगिए थे जहां वहें दो तो मुगोदा हमा सुख़ एक खाना प्रयच परीते ही दुट है यहाँ बुट भी वीटाड़ा यह लड़की इतना ख्यार रखती है पापा जी का बिचारी 11 बारा बजे तक बैठती है एक बजे तक बैठती है पापा जी की पास्मा जब तक सो नहीं जाती है इनको आप जाती है तो बीना अक्सीजन के रहते ही नहीं है आक्सीजन की कमी हो जाती है बहुत जल जल घर में ही अक्सीजन लगा कर लेटे रहते हैं तो बीना अक्सीजन के stylास ही नहीं ले पाते हैं सौस की बिमारी है इनको तो आठ दिन में इनको भरती होना है आठ दिन भरती रहें गे और आठ दिन ठीक रहते हैं तो आप जाद सब इनके लिए प्रे करिये की मेरे पापा जी जलिदी से ठीक हो जाएं और हमेशा स्वस्त रहें हम लोग पूजा भी करते हैं ब्रेद भी करते हैं तो बोलते हैं कि भगवान से मेरे लिए फ्रात्मा करना कि मैं ठीक रहूं हम लोग बाते करकर के हसा रहे थे ताकि थोड़ा खुश रहें और स्वस्त महसूस करें पहले जब पहली बार आयते तब बन्मा जेखें अब बढ़िया हैना है ठीक है स्वस्त बढ़िया थेफ स्वस्त बढ़िया थेखें अब। बढ़ियाए कि मेरे पापा जी थीक हो जाएं इनकी तबियत बहुत खराब रहती है तो उनको बहुत चिंता रहती है अब गार्ड़ा आश्पिटर पे रहे रहे बारा अपंड़ादी आईशीयो में थे अभी आए हैं अभी अभी कुछ दिन पहले विर्सारी को आया है अब गार्ड़ा शींका है अब पचलाए अचलो ठीक बाई बोल दो गाईज तो गाईज अभी हम लोग आ चुके हैं घर अपने और मैं गाई थी आज पापाजी से मिलने उनके तबियत खराब थी तो उन्होंने फोन लगा कर वोला थी कि आए नहीं तुम लोग एक दिन गह थे लेकिन टाइम नहीं मिल पाता है ना बच्चे स्कूल जाते हैं फिर टेवसन जाते हैं उनको लेकर आना लेकर जाना टेवसन छोड़ना लेकर फिर आना तो इसे इसे करके साम हो जाती है रात हो जाती है तो फिर आज गए सब लोग आते रहें तो हम देखें सब के पास बैठें तो इसलिए फिर वहां पर बैठें उनके पास खाना कहा कर आगए घर बस अब कुछ नहीं है, काम काम तो था हैं नहीं है, आप खाना पीना तो वहीं से खा करा घयते, अब थोड़े से बज़ां कशंबreh ही हैं तो मैं धूल लेती हूं तो वही बस अब थोड़े से दूलना है दो चार है तो दूलूंगी और बस आज का दिन ऐसे ही गया यह लेखू लग गई क्या हो गया मनुको और यह गया था पापाजी बोले कि मेरी तब्यात खराब है बेटा तो बोला कि मेरी भी तब्यात खराब है मुझे भी होस्पिटाल जाना है मेरे को बुखार आ गई है मुझे स्कूल में खांसी आती है तो इ घर में। अर सब्सक्राइब तो लेजाएंगे रषे करना सा में पनूफ टीक हुटार strategy यलính ऐसे एक डार दिपयता बनुद्ध की लिएक से वह कि बढ़िया झाएंग धूक मम नहीं है इसको नहीं हम जाएंगे ठीक हो लेगए बस यही है अब चलो कर लेते हैं काम थोड़ा बहुत जो है और फिर बच्चों को सुलाएंगे तो कि इनके सुनाने में ही एक घंट लगो ये स्टेंड कप्डे सुखाने का यहां पे रखा हुआ है हॉल में क्योंकि वहां पे तो जो वासे रही है न मुझा वहां पर शुबण पानी चोड़ा है जब गिर्दा पानी न तो थोड़ा बहुत जाता तो वह अगिर जाता तो लेकिन क्या करें यह सब बरसात को मौचा में तो कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा जुकार तो बस यही है चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय टेक यार और वीडियो को बीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैन बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाय टेक यार थैंक यू सो मच थैंक्स वर वाचिंग